Hi friends, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा। आज हम बनाएंगे पार्ले जी बिस्किट से chocolate brownie without chocolate और बहुत ही यमी है फ्रेंड्स और अच्छे से बेक हुई है without oven, without chocolate, without butter. तो देखिए दिखने में कितनी सुपर सॉफ्ट लग रही है और बहुत अच्छे से बेक हुई है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ले लिया है बिस्किट का पैकेट। तो आज बहुत ही आसान तरीके से chocolate brownie बनाएंगे। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं chocolate brownie बनाऊंगी without chocolate, without oven, butter और विदाउट कंडेंस मिल्क। तो देखिए बहुत ही आसान तरीका है chocolate brownie बनाने का और आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए इसे खोल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे बीस रुपये वाला पैकेट लिया है पार्ले जी का। आप दस वाले ले सकते हैं या आप पाँच वाले भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने देखिए इस तरह से इसे खोल लिया है। तो इसमें चार पैकेट होते हैं इस तरह से। तो आप पाँच वाले भी ले सकते हैं, आप इस तरह से बीस वाला भी ले सकते हैं। तो जैसे ही आपको मिले वैसे आप ले लीजिए। और इस तरह से देखिए मैंने इसे खोल लिया है। अब देखिए यहाँ पे जिसमें आपको chocolate brownie बनानी है उसे ग्रीस करना है। तो यहाँ पे मैं रिफाइंड ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ, जिससे हमारी chocolate brownie बहुत अच्छे से बाहर आ जाए बेक होने के बाद। और यहाँ पे मैंने एक लिया है बटर पेपर। तो बटर पेपर को इसी के साइज़ का कट कर लिया है और इसके ऊपर भी इस तरह से ग्रीस कर देंगे। और अब देखिए यहाँ पे एक मैंने कुकर लिया है और कुकर को प्री हीट होने के लिए रख दिया है और इसमें दो कप नमक डाल देते हैं। तो नमक थोड़ा ये ब्राउन हो चुका है क्योंकि मैंने इसे कई बार यूज़ किया है और दोबारा मैं इसे छान के फिर से रख देती हूँ डिब्बे में, क्योंकि ये नमक बेकिंग में काम आता है। तो अब देखिए मैंने नमक को अच्छे से फैला दिया है। अब ये किस तरह से वायर स्टैंड लेंगे और इसमें रख देंगे। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप प्लेट को उल्टा करके भी रख सकते हैं, क्योंकि डायरेक्ट हमें केक के मोल्ड को कुकर में नहीं रखना है। अब देखिए कुकर का जो लिड है उसकी सीटी और रिंग दोनों मैंने निकाल दी हैं और कुकर को लो टू मीडियम हीट पे प्री हीट होने देंगे ऑलमोस्ट दस मिनट के लिए। तो देखिए अब इधर हमारे जो बिस्किट हैं इनको एक मिक्सी के जार में ऐड कर देंगे। तो आप चाहें तो आप दो दो टुकड़े करके भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इसी तरह से सारे इसमें भर दिए हैं। देखिए अब इन्हें ग्राइंड करते हैं। तो देखिए बिस्किट को मैंने ग्राइंड भी कर लिया है और इसका बहुत ही फाइन पाउडर मैंने नहीं बनाया है, थोड़ा सा दरदरा है। तो बिस्किट के पाउडर को मैंने एक मिक्सिंग बाउल में रख लिया है और अब देखिए हमारा जो पाउडर है एकदम रेडी है। तो यहाँ पे चलिए हम इसका बैटर बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कप रूम टेम्परेचर पे दूध। दूध ज़्यादा गर्म या फिर ठंडा नहीं होना चाहिए और ये क्वांटिटी में नापें तो ये होगा वन ट्वेंटी एम एल। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके दूध ऐड करना है, सारा दूध एक साथ नहीं ऐड करना है, नहीं तो बैटर में लम्स बन जाएंगे।
तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने एक कप दूध ऐड कर दिया है और एक कप मैंने और लिया है। तो अब इसे भी थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिक्स करते जाएंगे और इस तरह से स्पून से चलाते जाएंगे। और यहाँ पे जो हमारा बैटर है एकदम स्मूथ होना चाहिए, कोई भी इसमें लम्स गुठलियाँ वगैरह नहीं होनी चाहिए। तो अब चलिए अब स्पून हटा देते हैं। अब हम इसे विस्कर से इस तरह से मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो देखिए हमारा ये जो बैटर है इस तरह से हो गया है। अब इसमें डाल देंगे ये cocoa powder. तो यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच cocoa powder लिया है और साथ ही मैं लूँगी एक छोटा चम्मच कॉफ़ी पाउडर। तो यहाँ पे मैंने ब्रू गोल्ड कॉफ़ी का यूज़ किया है, आप चाहें नेस्ले कॉफ़ी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और कॉफ़ी मिक्स करने से जो हमारा brownie का टेक्सचर है बहुत ही अच्छा आता है। अब बचा हुआ सारा दूध में डाल दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से है। तो अभी यहाँ पे दूध थोड़ा और पड़ेगा, तो अभी मैंने दो बड़े चम्मच दूध और डाल दिया है। अब इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि अगर आपका बैटर अच्छा नहीं होगा तो फिर आपकी brownie अच्छी नहीं बनेगी। तो देखिए इस तरह से हमारा बैटर होना चाहिए। तो अब इसमें ऐड करेंगे इनो फ्रूट सॉल्ट, या फिर आप यहाँ पे बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर लिया है, साथ ही चौथाई छोटा चम्मच लिया है बेकिंग सोडा। तो दोनों को मिक्स कर दिया है और इसमें डाल दिया है दो टेबलस्पून दूध और इसे अब फिर से अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, आपको इनो या फिर बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर दोनों में से कोई एक चीज़ ही मिक्स करनी है। तो यहाँ पे देखिए आपको ये जब भी मिक्स करना है जब आप केक बेक करने के लिए एकदम रेडी हों। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और बैटर को इस टाइम बहुत ही स्लोली मिक्स करना है कट एंड फोल्ड मेथड से। तो हमारा जो केक बैटर है तैयार हो गया है। अब इसे डाल देंगे केक टिन में और हमारा जो बैटर है बहुत ही स्मूथ बना है। देखिए इसमें कोई लम्स वगैरह नहीं है। फ्रेंड्स, जब बैटर अच्छा बना होता है तो केक भी बहुत अच्छे से राइज होता है। तो देखिए अब इसे अच्छे से टैप कर देंगे तीन से चार बार और अब ये रेडी है बेक होने के लिए। तो देखिए हमारा जो कुकर है वो भी प्री हीट हो चुका है और इसे बहुत ही केयरफुली इसमें रख देंगे क्योंकि जो हमारा कुकर है बहुत ही ज़्यादा गर्म है। तो अब इसका लिड बंद कर देते हैं और यहाँ पे मैंने रिंग और सीटी दोनों निकाल दी हैं। तो अब यहाँ पे मैं इसे बेक करूँगी तीस से पैंतीस मिनट के लिए और हीट को शुरुआत में दस मिनट के लिए लो से थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे और बाकी बीस मिनट के लिए मैं इसे लो हीट पे बेक करूँगी।
तो देखिए जब तक हमारा केक बेक हो रहा है, जब तक मैंने यहाँ पे ली है एक कप मलाई, ये घर की मलाई है, तो इसे मैंने इस तरह से डबल बॉयलर पे गर्म किया है। तो ये थोड़ा सा गर्म हो जाना चाहिए। तो देखिए मैंने एक भगोने में, फ्राई पैन में थोड़ा सा पानी लिया है एक गिलास के करीब, और उसके ऊपर ये मैंने बॉल रख दिया है मलाई वाला। देखिए इस तरह से पानी गर्म हो रहा है तो ऊपर से मलाई भी गर्म हो रही है। तो यहाँ इस तरह से इसको गर्म कर लेते हैं, थोड़ी सी गुनगुनी करनी है। तो देखिए यहाँ पे जो हमारी मलाई है थोड़ी सी गर्म हो चुकी है। अब इसे अच्छे से फेंट लेते हैं। तो यहाँ पे आप स्पून से या फिर इस तरह से विस्कर से भी इसे फेंट सकते हैं। तो यहाँ पे इस मलाई में लम्स नहीं रहने चाहिए, इस तरह से इसे फेंटना है। और अब देखिए मैंने इसे फेंट लिया है। तो अब इसमें मिक्स कर देंगे दो टेबलस्पून पाउडर शुगर और साथ ही इसमें मिक्स करेंगे एक टेबलस्पून cocoa powder. तो इसी चम्मच का मैंने यूज किया है, आप भी एक ही चम्मच का यूज़ करिए और केक भी आपका अच्छा बनेगा, क्योंकि मेजरमेंट का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है केक बनाने में, तभी केक अच्छा बनता है। तो आप चलिए इसको मिक्स कर देते हैं। तो अब देखिए जो हमारा बैटर है अच्छे से बन चुका है। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है नेस्ले एवरीडे मिल्क पाउडर। तो अब मैं ये दो टेबलस्पून इसमें मिक्स करूँगी। और फ्रेंड्स अगर आपके पास ये मिल्क पाउडर नहीं है तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं, नहीं तो मार्केट में इसके छोटे-छोटे पैकेट भी आते हैं, उससे भी आप ये केक बना सकते हैं, उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैं यहाँ पे इसमें एक टीस्पून इसमें cocoa powder और मिक्स करूँगी, क्योंकि मुझे इसमें थोड़ा सा कलर कम लग रहा है। तो एक छोटा चम्मच मैंने इसमें मिक्स कर दिया cocoa powder. अब इसे फिर से अच्छे से विस्क कर देंगे इस तरह से, क्योंकि इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए, विदाउट लम्स हमारा ये बैटर होना चाहिए। तो देखिए ये हमारा जो बैटर है तैयार हो गया है। और केक बेक होते हुए पैंतीस मिनट हो चुके हैं। तो केक को चेक कर लेते हैं। तो इस तरह से आप एक टूथपिक लीजिए या फिर आप नाइफ़ ले सकते हैं। तो इस तरह से सेंटर में डाल के देखिएगा। तो इस तरह से देखिए हमारी जो टूथपिक है क्लीन निकल रही है, कोई भी बैटर इसमें नहीं लगा है। तो इसका मतलब हमारा केक अच्छे से बेक हो चुका है। तो अब इसे गैस से हटा लेते हैं। और अब मैंने देखिए इसे ठंडा भी कर लिया है। तो अब इसके जो एजेस हैं इनको छुड़ा लेते हैं। केक बहुत अच्छे से देखिए बेक हुआ है। और केक को गरम-गरम डिमोल्ड नहीं करिएगा, इसको आधा घंटा के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिएगा, फिर इसे डिमोल्ड करिएगा। तो अब इसे एक प्लेट पे निकाल लेते हैं। और देखिए टैप करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, केक बहुत अच्छे से निकल आया है। और अब इसका ये बटर पेपर छुड़ा देते हैं। वाह, देखिए कितना सुपर सॉफ्ट हमारा केक बना है, बहुत अच्छे से बेक हुआ है और इसके अंदर बहुत अच्छे से जाली आई है। देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ, देखिए कितना सॉफ्ट है।
तो चलिए अब इसे रख देते हैं। तो यहाँ पे मैंने देखिए एक बॉल ले लिया है और बॉल को इस तरह से सीधा करके रख देंगे प्लेट में और इसके ऊपर अभी केक रख देते हैं। और यहाँ पे जो मैंने गनाश बनाया था तो उसको इस तरह से इस पर पोर कर देंगे। तो हमारा जो केक है इस तरह से आप रख सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह से इसकी गार्निश कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इस वैलेंटाइन डे इसे ज़रूर बनाइएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसी बहुत सी यमी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से पोर कर दिया है और अब मेरे पास ये थोड़े से स्प्रिंकल्स हैं केक सजाने वाले, तो ये बेकरी पे इजीली मिल जाते हैं और अगर आपके पास नहीं है तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं। तो देखिए मैं इस तरह से डेकोरेट कर दूँगी और जो हमारी brownie है दिखने में बहुत ही अच्छी लगेगी और सेंटर में मैं डाल दूँगी थोड़े से सिल्वर बॉल्स। तो देखिए मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से इसे डेकोरेट किया है, बट दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अब तीस मिनट के लिए मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी, तब तक ये चिल्ड होगा और सेट भी हो जाएगी ऊपर की क्रीम। तो देखिए अब तीस मिनट बाद मैंने निकाल लिया है फ्रिज से। तो अब इसको रखते हैं दूसरी ट्रे में और अब इसे करेंगे कट। तो मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ, देखिए कितना सॉफ्ट है। तो इस वैलेंटाइन डे इसे ज़रूर बनाइएगा अपने प्यारे से वैलेंटाइन के लिए। Mummy, papa, brother, sister, husband या फिर फ्रेंड, वो कोई भी हो सकता है। तो देखिए इसे बनाइए, एंजॉय कीजिए। और आपको रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब के बाद बेल को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसकी जानकारी आपको होती रहे। तो आप मुझे Facebook, Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा Facebook पेज लाइक कर सकते हैं। तो मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching, see you soon, bye bye, take care.